और ये अभी तो देखो मान लो बड़ी आग घटना नहीं हो पाई, तो अभी हमको थोड़ा सा बातचीत करने दो।
तो ये ये मनोज तिवारी जी हैं जिनका कहना है कि अभी तक यहाँ पर आग की कोई बड़ी घटना नहीं हो पाई है। तो क्या चाहते थे भाई आप? वहाँ दो सौ, दो सौ, चार सौ, पाँच सौ बच्चे जल करके राख हो जाते, खाक हो जाते, उसके बाद आप वहाँ जो है जायजा लेने के लिए पहुँचते। तो जब वो शॉर्ट सर्किट हुआ तो पूरी वो लकड़ी जल उठी, तो नीचे का धुआं ही ऊपर की ओर बढ़ा है ज़बरदस्त तरीके से। तो बढ़ा है तो कोई धुआं पहली मंजिल से निकलना शुरू हुआ, दूसरी मंजिल से निकलना शुरू हुआ, तीसरी मंजिल से। चूँकि ऐसे हादसे गुजरात में कुछ समय पहले हुआ था।
नमस्कार, मैं ज्योति यादव और आप देख रहे हैं National Dastak. दरअसल इस वक्त मेरे साथ जो व्यक्ति मौजूद हैं गोपाल तिवारी जी, जाहिर तौर पर ये अपने बोलने के अंदाज के लिए तो जाए नहीं ही जाते हैं, लेकिन अब आप इनके एक और नज़रिए के फ़ैन हो जाएंगे। और जाहिर तौर पर कल मुखर्जी नगर में तमाम प्रवक्ता देखे होंगे आपने सोशल मीडिया के माध्यम से, लेकिन अफसोसन यह है कि मुखर्जी नगर में कुछ चुनिंदा लोग ही जा पाए और उस परिस्थिति में उसी समय जाना तो नामुमकिन है सभी प्रवक्ताओं के। लेकिन गोपाल तिवारी आप देखिए, ना केवल गए, ना केवल लड़े, ना केवल खड़े रहे, ना केवल बात रखी, बल्कि इनके चेहरे पर मैं कैमरा पर्सन से रिक्वेस्ट करूंगी कि वहाँ पर हालात के बीच अचानक कुछ ऐसा हुआ कि इनके चेहरे पर आप साफ तौर पर ये निशान देख सकते हैं होठों के पास। आखिरकार क्या हुआ था, साफ तौर पर इन्हीं से प्रत्यक्ष रूप से जानना चाहूँगी, क्या कहना चाहेंगे? मुखर्जी नगर में कल बताया जा रहा है शॉर्ट सर्किट की वजह से अचानक भगदड़ मच गई, उसके बाद बता रहे हैं कि हालत गंभीर थे, अब तो नाजुक बताए जा रहे हैं, फिर कह रहे हैं कि सब मामला ठीक है। आप कब पहुंचे और क्या माहौल था उस वक्त?
देखिए, सबसे पहले तो हमारे जितने भी बच्चे हॉस्पिटल में भर्ती हैं, हॉस्पिटलाइज हैं, जिनका इलाज चल रहा है, मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि वो शीघ्र अतिशीघ्र स्वस्थ हों और वापस अपनी पढ़ाई की ओर लौटें। ऐसी कोई भी बात हमको सुनने में नहीं आए जो हम सबके लिए दुख का कारण बने या उनके घर परिवार वालों के लिए, उनके परिवारजनों के लिए दुख का कारण बने। जो कुछ भी हुआ वहाँ पर कल सुबह, वो बहुत ही दुखद घटना थी और मैं अगर ये कहूँ कि एक बहुत बड़ी घटना होने से बच गई, क्योंकि तकरीबन साढ़े चार सौ के आसपास बच्चे, एक आईएएस कोचिंग का सेंटर था, संस्कृति आईएएस कोचिंग का सेंटर, उसमें तकरीबन साढ़े चार सौ के आसपास बच्चे बैठे थे और बिल्कुल नीचे का जो फ्लोर था उस फ्लोर में तमाम मीटर्स लगे थे जहां पर शॉर्ट सर्किट हुआ और उसको लकड़ी से कवर कर रखा गया था पूरा। तो जब वो शॉर्ट सर्किट हुआ तो पूरी वो लकड़ी जल उठी, तो नीचे का धुआं ही ऊपर की ओर बढ़ा है ज़बरदस्त तरीके से।
तो बढ़ा है तो कोई धुआं पहली मंजिल से निकलना शुरू हुआ, दूसरी मंजिल से निकलना शुरू हुआ, तीसरी मंजिल से। चूँकि ऐसे हादसे गुजरात में कुछ समय पहले हुआ था, आपने देखा होगा, मध्य प्रदेश के एक ज़िले में हुआ था, वहाँ भी आपने देखा होगा, और बहुत बड़ा हादसा हुआ था जिसमें भी लोग इसी तरीके से पीछे से कूद कूद करके निकल रहे थे।
हम्म। हम्म।
तो वो दि, वो दिमाग में, बच्चों के दिमाग में वही बात थी और इसीलिए वो वहाँ से अफरा तफरी में उनको जो मिला जैसे मिला वहाँ से उन्होंने कूदना शुरू किया। और अच्छी बात यह रही कि वहाँ के जो बच्चे थे उन्होंने सूझबूझ का परिचय देते हुए अपने जो बैग्स थे, उन्होंने बैग्स जहाँ बच्चे कूद रहे थे, गिर रहे थे, उन्होंने चारों तरफ जो है वहाँ नीचे डाल दिया ताकि अगर ऊपर से डायरेक्ट कोई गिरता भी है तो उनको किसी भी प्रकार की कोई बहुत ज़्यादा चोट नहीं आए। और उनके बैग नीचे गिरा देने से काफ़ी बच्चे गंभीर चोट की चपेट में आने से बच गए।
हम्म। अच्छा, जब आप उस वक्त वहाँ गए, तकरीबन मामला बताया जा रहा है बारह बज के सत्ताईस मिनट का ये मामला है, आप कब पहुँचे और वहाँ उस वक्त क्या हालात थे?
देखिए, हम तकरीबन दो ढाई बजे के आसपास वहाँ पहुँच गए थे, हमारे कई और साथी गए थे। जब हम वहाँ जाकर गए तो पुलिस ने चारों तरफ से उसको बंद कर रखा था। वो बच्चों से भी बात करने को तैयार नहीं थे और जो ऊपर वाली बिल्डिंग थी जहां बच्चा बच्चे इस बात की आशंका जता रहे थे कि वहां पर कुछ कैजुअलिटीज़ हुई हैं जो हमें नहीं बताया जा रहा है, ना हमको जाने दिया जा रहा है। तो उस चीज़ का जायज़ा लेने के लिए हम पहुंचे थे कि कोई संकट में तो नहीं है, कोई परेशानी में तो नहीं है, किसी को खाने की ज़रूरत है, पानी की ज़रूरत है या हॉस्पिटल में किसी को इलाज की ज़रूरत है। तो हम पूरी टीम लेकर यूथ कांग्रेस के नेतृत्व में वहाँ पर गए थे और लगातार अध्यक्ष श्रीनिवास जी उसका जायजा भी ले रहे थे कि आप चाहे जिस प्रकार की भी कोई दिक्कत हो, आपको पता है कि वो हमेशा लोगों की मदद करने के लिए खड़े रहते हैं। हम लोगों ने जाकर के देखा, लेकिन तब तक जिन बच्चों को चोट लगी थी वो बच्चे हॉस्पिटलाइज हो चुके थे। तमाम और लोगों की मदद करते समय भी वहाँ अफरा तफरी का माहौल था।
बता दीजिए मुझे, क्योंकि आप बता ही देंगे वो सब।
नहीं, मैं स्पष्ट सुनाई देता हूँ।
घटना नहीं हो पाई तो अभी हमको थोड़ा सा बात, और ये अभी तो देखो मान लो बड़ी आग घटना नहीं हो पाई तो अभी हमको थोड़ा सा बातचीत करने दो।
तो ये ये मनोज तिवारी जी हैं जिनका कहना है कि अभी तक यहाँ पर आग की कोई बड़ी घटना नहीं हो पाई है। तो क्या चाहते थे भाई आप? वहाँ दो सौ, दो सौ, चार सौ, पाँच सौ बच्चे जल करके राख हो जाते, खाक हो जाते, उसके बाद आप वहाँ जो है जायजा लेने के लिए पहुँचते, उसके बाद वहाँ पर कुछ चीज़ें दुरुस्त की जाएं, कुछ जीर्णोद्धार किया जाए।
हम्म। अच्छा गोपाल, आपकी चेहरे पर ये जो निशान है, ये जो चोट लगी है वो कैसे लगी? क्योंकि आप जिस प्रकार से हाँ।
देखिए, ये वहाँ पर जब हम मदद करने के लिए पहुँचे, हम बच्चों से बात कर रहे थे, हम काफ़ी बच्चों की मदद भी कर रहे थे ताकि वहाँ से वो निकल करके बाहर आएँ। लेकिन जैसे ही हम लोगों ने पुलिस वालों से कोऑर्डिनेट करने की कोशिश की तो पुलिस वालों ने अचानक जो है बच्चों को दौड़ाया और जब वो दौड़ाया तो वहीं पर उन्होंने वो जो रस्सियाँ चारों तरफ बांध रखी थी, तो उस अफरा तफरी में ही हमने बच्चों को रोकने का भी प्रयास किया। तो उस अफरा तफरी में, ताकि क्योंकि अफरा तफरी जहाँ होती है वहाँ हमेशा माहौल ऐसा होता है कि शांति से निपटाने की ज़रूरत होती है। वहाँ अगर आप उग्र हो गए किसी तरीके से, या पुलिस ने उग्र कर दिया, या कोई और लोगों ने आकर के उग्र कर दिया, तो वो बहुत चिंताजनक बात होती। ऐसी स्थिति में जब वो हुआ तो उसी में टकरा करके हम एक रस्सी से टकराए हैं और उसी रस्सी से टकरा करके पूरा का पूरा जो है हमारा ये छिल गया। लेकिन हमें उस बात की चिंता नहीं है, हमें चिंता इस बात की है कि जो बच्चे कूद रहे थे, जो बच्चे हॉस्पिटलाइज हैं, उनको किसी भी कीमत पर कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए।
बता रहे हैं कि किसी भी जान मान की हानि नहीं हुई है। खबरों में यही दिखाया गया। आप जमीनी स्तर पर गए, मैं भी गई थी, लेकिन आपने क्या महसूस किया?
देखिए, इस बात की पहल तक जाना बहुत ज़रूरी है कि आखिर ये क्या कारण है, क्यों आए दिन ऐसी घटनाएं होती रहती हैं। वहाँ के तमाम बच्चे जज्बात में आकर के वहाँ के जो कोचिंग इंस्टीट्यूट के जो मालिक होते हैं, जो कोचिंग चलाते हैं, मैं सबकी बात नहीं करता, लेकिन 90% लोगों का कोई दोष नहीं होता है उसमें। दोष यदि वहाँ किसी का है तो वहाँ के जो लैंडलॉर्ड हैं, मकान मालिक हैं, आप पैसा बहुत मोटा लेते हो कोचिंग संचालकों संचालकों से, और लेने के बाद में ये काम किसका है कि वो बिल्डिंग जो है वो पूरी तरीके से इस स्थिति में हो कि अगर वहाँ पर ऐसी कोई घटना होती है तो किसी भी बच्चे को कोई नुकसान ना होने पाए, उनको आसानी से वहाँ बाहर निकाला जा सके।
हम्म। हम्म।
लेकिन सारा का सारा ठीकरा आप कोचिंग संचालकों के ऊपर फोड़ दो कि फीस तो बहुत ज़्यादा लेते हैं, सुविधा बहुत नहीं देते। ये मैं बिल्कुल गलत ठहराता हूँ, क्योंकि मैं मुखर्जी नगर में रहा हूँ, मैंने पढ़ाई की है। तमाम कोचिंग संचालक जो होते हैं वो बच्चों की बहुत मदद करते हैं एज ए माता पिता की तरह। लेकिन लैंडलॉर्ड जो हैं वो एनडीएमसी के लोगों से मिले होते हैं, पुलिस के लोगों से मिले होते हैं, नगर पालिका के लोगों से मिले होते हैं, और तीनों लोगों का संरक्षण लैंडलॉर्ड को होता है। इसीलिए वो कहते हैं आग लगे तो लग जाए, क्योंकि हमको कोई दिक्कत नहीं होता, हमारी तो पहुंच डायरेक्ट केजरीवाल तक है, हमारे पर कोई एक्शन लिया भी जाएगा तो हमारा कोई कुछ नहीं कर पाएगा।
तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं मुखर्जी नगर के ये जो हालात हैं हमें गोपाल बता रहे हैं। इनका कहना है कि ये जो लोग, कुछ चुनिंदा लोग जो प्रशासन से मिल जाते हैं, फिर वो इतने बेधड़क हो जाते हैं कि उन्हें किसी चीज़ का डर नहीं लगता। आखिरकार आए दिन ऐसी वीडियोस वायरल होती हैं, उसका मुख्य कारण आपको क्या लगता है?
देखिए, मुख्य कारण मैंने आपको बताया कि अगर वहाँ का प्रशासन और वहाँ के सरकार के जो सिस्टम के जो लोग होते हैं, अगर वहाँ के लैंडलॉर्ड पर इस बात की सख्ती बरतने लग जाएं कि यदि आप किसी से लाख रुपए किराया लेते हो, उसे एक कमरा देते हो कोचिंग इंस्टीट्यूट चलाने के लिए, तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि वो एक लाख रुपए में यदि साढ़े चार सौ बच्चे बैठते हैं तो उनके बाहर निकलने का, आपात स्थिति में बाहर निकलने की व्यवस्था करके दो आप। वहाँ के मीटर्स ऐसे हों, कोई तार ऐसे निकले हुए नहीं हो कि आपात स्थिति में जब कोई ऐसी घटना हो तो बच्चे अफरा तफरी में आकर के जो है उसका शिकार हो जाएं। तो ये काम लैंडलॉर्ड का है, और ये काम लैंडलॉर्ड बिल्कुल भी नहीं करता है मुखर्जी नगर में। आज से मैं नहीं देख रहा हूँ, काफ़ी साल से इस बात को कल मनोज तिवारी जी स्वीकार भी रहे थे कि जिस स्तर पर यहाँ कोचिंग इंस्टीट्यूट चलते हैं उस स्तर पर यहाँ पर सुविधाएं नहीं है, ये मैं मानता हूँ। और वो तो ये भी मान रहे थे कि अभी कोई बहुत बड़ी घटना नहीं हो पाई, अभी बड़ी घटना होनी चाहिए थी, तब मनोज तिवारी आते, तब मनोज तिवारी जो है ये दिखाते कि देखिए अब हमको काम करने की ज़रूरत है। तो ऐसे विक्षिप्त मानसिकता के लोग भारतीय जनता पार्टी में खासकर दिल्ली में सांसद बनकर के बैठे हुए हैं और जहां ऐसे सांसद हों वहां ऐसी घटनाएं जब होती हैं और इस तरीके के बयान वो बहुत दुखदाई होती है। मुझे लगता है कि मनोज तिवारी जैसे इंसान को शर्म आनी चाहिए और दिल्ली मुखर्जी नगर के सभी बच्चों से उनको माफ़ी मांगनी चाहिए और खासकर उन माँ बाप से मा-, माफ़ी मांगनी चाहिए जिन माँ बाप ने कल मनोज तिवारी का वो बयान सुना होगा तो अभी कोई बड़ी बड़ी घटना नहीं हो पाई है।
हम्म।
मतलब क्या कल्पना कर रहे थे आप, कितनी बड़ी घटना होनी चाहिए थी आपके हिसाब से, कितने लोग मरने चाहिए थे आपके हिसाब से?
साफ तौर पर ये थे हमारे साथ गोपाल तिवारी जो बता रहे थे कि किस प्रकार से मुखर्जी नगर ये गए, इन्होंने जायज़ा करा। हालांकि अफरा तफरा के बीच इन्हें खुद को भी चोट लग गई है, बट ये कह रहे हैं कि चोट से इन्हें फ़र्क नहीं पड़ रहा है। तमाम जो जिस प्रकार के बयान दिए गए हैं सांसद जी द्वारा, उससे भी कहीं ना कहीं इनकी भावना और उन परिवारों की भावना आहत हो जाएंगी जो अपने बच्चों को कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ाने के लिए, पढ़ने के लिए भेजते हैं। देखिए किस प्रकार से आए दिन ऐसी वीडियोस वायरल होती हैं, आखिरकार नतीजा क्या निकलता है वो जानना ज़रूरी है। आखिरकार उसकी समस्या का समाधान क्या निकलता है और क्या अब ये मुखर्जी नगर की आगे आखिरी घटना थी या अभी और घटनाएं ऐसी होना बाकी हैं। फिलहाल इस खबर के बारे में आप लोग अपनी प्रतिक्रिया देना बिल्कुल ना भूलें। Camera person TOHID के साथ ज्योति यादव, National Dastak।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।